नमस्कार दोस्तों रामकरासियत दोस्तों परताब गड़ ब्लोचेनल में सबका स्वागत है आद दोस्तों हम बात करूंगा कि जमीन पर परवर की खेती किस तरह से किया जाता है और किस महीना में इसका खेती करना चाहिए जिससे हमें ज्यादा ज्यादा पैदावार हो और ज कर लें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे हैं आपके मन में कोई सवाल है कोई सुझाव है नीशे कुमेंट जरूर करें तो सर जी आपको नाम क्या है अपना नाम बता दीजिए पूरा एड्रस बताईए थोड़ा यहां पता भारवतला पटेल गराम विसंभापुर प ऐस्या टुष्फर मंध से शुगात किया जाता है तूसला नामबर नमबर में तो इसका जो है कितना किस हृषास लगाया जाता है इसका खरिदा जाता है कि आप जो ही यहीं से कर लेते हैं यहीं से यहीं से जो जो है जैसे लगाना तो इसमें कौन सी डार कितना किस तरह लगेगा दिखा देजिए जैसे डार है कि डार कुछ दूर पर काट लेजिए और एक एक खात पर मोड लेजिए एक खात पर कितनी बार मोडना होता है उसको च जो है तोड़ लेना है उसको चार से पांच बार मोड़ देना है मोड़ने के बाद उसको गठे करके आधे से जादा गाड़ना है यानि कि मानलो एक फीट तक जितना हो मतलब आधा कर देना है तो कितना दिन बाद जो है वो कला लेगा एक महीने के बाद तो जब इसको होगी तब यथा जो एगा गाड़ करना हौता है आपका जो परवर है इस से क्या benefit होता है आपके परवर को, इस फाइदा क्या है, इसमेहर मेनार्व कम है, इसका माचन में बजाग भाव भी रहता है, भाव नहीं हो नहीं होगी अर दूसरा benefit, इसका बनी रहती है तो इसको रखने से इसा बता जाता है वारिस को सीजन होता है तो बारिस को सीजन से क्या है कि अगर इसको नहीं रखते तो फल जो है सरने कर ड़र रहता है इसमें नीचे जो है वो नहीं है ना पैरा नहीं रखा गया है थोड़ा दिखा देंगे उस साइड में यह तो कितना विश्वम है आपका यह पांच विश्वम है यहां सोहां तक कि इसमें जो है एक दिन में कितना निकल रहाया बी जिन चौथे दिन तोड़ाई कर तोड़ाई करते हैं बजाहर बजार के algebra चैजबी यह वजार अपने गांव की सुमार विफ्भी हिए डों सिर्दिन जो है इसका जो है मार्केट करते हैं समय होता है अधी के खटे वे राग जोन तो चलना थिए इसको खराब नहीं होगा तो आप वे से इक ट्थम देते हैं कि बाइटकर बेचते हैं इक ट्थम देते हैं तो इकठ़ा किस हिसास बिखता है यहाँ 2,500 पांच प्रुपया बिखता है तो फुटकर बेचने वाले 20-50ुपया पाउब बेचते हैं यानि किलो में मार्केट में यहाँ पर कितना रुपया किलो बिख रहा है अभी अपने दुर्गगंज में साथ रुपय किलो है, उसके एक किलो का साथ रुपया है, तो आप इक अप्टां कितने किलो निकल जाता होगा? कितना किलो होता है अभी आप जो है कितना महीन हो गया इसको अभी यह पैरा पैर डालने है यह आपका पाउधा जो है पूरा इसका खेती कि यह कितना महीन हुआ है इसका तो अप्रैल माहीन जून जुलाई यानि इसको चार महीने से आप बेच रहे हैं इसकी बिक्री मार्केट में चार महीने से शुरू हो गया इसका रेट सुरू से यतना है तो इसका जो है अभी मालनो कि रेट अच्छा है तो एक मार्केट में एक दिन में मान लिजिए कि आपको एक बजार का कितना तक मिलता होगा पैसा एक अंदाज यानि सप्ता हमें दो बार बेशते हैं तो मान लो उप यानि चवदा एक महीने में चार मार्केट होता है तो चवदा चको छपपन यानि पांच छे हजार रुपया एक महीने का तो एक कितना महीने तक अभी लगातार इसमें आप लेते रहेंगे फ़ल त्व नवंबर त्व यानि कि आप किस महीने सुरू कर देते हैं बेशना इसको अप्राइल माई जून जुलाई अगा सितंबर अक्टूबर यानि सात महीना चलेगा यानि इसमें आपको अगर बेनिफिट की बात किया जाए तो आपको 40 से 42,000 रुपया 45,000 तक हो जाएगा ने आप वो क्या लगा रखें वहाँ पर आओ थोड़ा देख लेते हैं तो दोस्तों आपको दिखाने जा रहा हूं कि इसमें देखिए मक्षी जो यहां पर फल छेदक और फूल जो छेदक मक्षियां होती है उसका वो नियंतरन करने के लिए लाया गया है तो यह कितने माता है उठा कर थोड़ा निकले गए बैठ जाए थोड़ा एक इतना रूप दोस्तों देख पाएंगे यहां पर मक्षी जो है अंदर घुस जाती है और अंदर मर जाती है जिससे की आपके यहां फल छेदक और फूल छेदक मक्षी चुटकारा मिल जाएगा तो दोस्तों हमें उम्मेद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा इसी तरह जो है जमीन परवर की खेती किया जाता है